महापुर विनोद अगरवाल ने रवीबार दो अक्टूबर को राष्ट पिता महातमा गांदी और देश के दूसरे प्रधान मंतरी लाल बहादूर शास्त्री की जैनती पर उन्हें नमन किया बापु की 153 भी जैनती पर वह मुरादबाद के कमपनी बाग दिस्तित शहीद इसमारक पर पहुँचे शहीद इसमारक के पास जाकर सिर्जुका कर नमन किया उन्होंने इसके बाद महातमा गांदी जी की लगी प्रतीमा पर फूल अर्पित कर उन्हें शधानजली अर्पित क इस दोरान एक विचार गोस्ति का भी आयोजन किया गया जिसमें नगर आयतु संजे कुमार चुहान पर महापौर विनोध अगरवाल और नगर निगम के भाजपा के सभी पाशोदों ने हिस्सा लिया इस मौके पर नगर आयतु संजे कुमार चुहान भाजपा महामंतरी न नगरे इतने हो दै हमारे महामत्री नतुनाब खश्यादी सर्दान गुविनब सिंगी समय आज आजादी के 75 में अमरित महुतसप के अफसर पर हम रोगया मना रहे हैं बहुत शुक दिन है कि आज के दिन मात्मा गांदी जी का वालाल बादु शास्तरी जी का जन्म दिन है आज को एक साथ लेकर जिस तरह भारत के स्वाधीनता संग्राम में अपनी संदक्षत की भूमी का निवाई इसी लिए मात्मा गांदी को राश्टुता का लाता है पिता का कर्तव और पिता का धर्म ये सब निवाते वे उन्होंने आज हमें आयादी के ये दिन लिखाये में मेरा इस अफसर पर परमश्रदे राश्पिता मात्मा गांदी जी को नमन साथ ही भारत रग जो एक डर्ड इच्चा शक्ति के पुरुष्टे मापुरुष्टे ऐसे लालबाबु शासरे जी को भी नमन जिनोंने विपरीट परिस्तिकी में देश को आगे भाने के लिए चाहे वो जुद्ध का मोर्चा हो चाहे कर्शी का जिस समय देश के अंदर अनाज की भरभूर कमियों रखी दी सिवहों पे पाकिस्तान का जुद्ध चवजाता मुस्त में लाल बादु शासरी ने जिस जुद्धा का परिचे दिया वो हमेशा हमें इस प्रविजे रहेगा उनके चरणों में भी धमत और यही एक प्रेजन के सोतने आने वाली पीड़ी गांदी जी के विचारदान से और शासरी जी के सिधानतों से अगर अपने जीवन में उतारे जीवन तो निश्चित तोर पर यह देश आने वाली टैंड में और आगे बढ़े गांदी